नमस्कार दोस्तों, देखिए दोस्तों, आप लोग दो तीन दिन से आप लोग एक न्यूज़ सुन रहे होंगे कि बहुमत के आधार पर जो है अब पैतृक संपत्ति का जो है बंटवारा हो जाएंगे। आप लोग ये दो तीन दिन से न्यूज़पेपर में भी देख रहे होंगे, चाहे आप लोग कहीं ना कहीं सुने जरूर होंगे और इससे आप लोग भी खुश हुए होंगे कि चलिए अब हमारे परिवार में जो है सहमति, बहुत सारे यहाँ पर ज्वाइंट फैमिली है या कंबाइंड फैमिली है, जो भी कहिए आप लोग, बहुत सारे यहाँ पर आपके पिताजी चाहे आपके दादाजी चाहे तीन चार भाई थे, चाहे आपके पिताजी अभी चार पाँच भाई हो गए हैं और उस पर जो है आपका पैतृक संपत्ति उन्हीं के नाम से चलते आ रहा है, जितना भी ज़मीन है उन्हीं के नाम से रसीद कट रहा है और आप अभी सोच रहे हैं कि अभी जो है हम अपने नाम से करा लें, तो उस केस में आप लोग का जो है सहमति नहीं बन रहा होगा। और अगर जिनका मान लीजिए सहमति नहीं बनता है तो उनका पास मात्र एक ही ऑप्शन होता है, कोर्ट बंटवारा। क्योंकि दोस्तों आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ कि बंटवारा का मात्र दो ही आधार होता है, एक होता है कोर्ट बंटवारा और दूसरा होता है आपसी सहमति बंटवारा। और ये बंटवारा के बारे में मैंने बखूबी बता दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे ऐसे भी परिवार हैं जिनका आज तक है संपत्ति का बंटवारा नहीं हुआ और ये जो है न्यूज़ सुनने के बाद जो है खुशी का लहर तो थोड़ा सा दौड़े होंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो चाह रहे हैं कि जो है हम सहमति नहीं बन रहा है तो हम अपना अलग कैसे भी करा देते, कुछ ऐसा नियम वम होता तो बहुत अच्छा होता। लेकिन दोस्तों आप लोग खुश मत होइए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे जो कानून के विशेषज्ञ हैं उनका कहना है कि ये जो बहुमत के आधार पर बंटवारा होंगे और ये जो नियम सरकार द्वारा लाए जाएंगे ये कोर्ट में नहीं टिकेंगे। लेकिन दोस्तों सरकार जो है पहले से ये सोच रही है कि जो जितने भी संपत्ति है ना, ये पैतृक संपत्ति ना होकर बंटवारा होकर भी जो करंट उत्तराधिकारी हैं उनके नाम से हो जाए। बहुत प्रयास सरकार कर रही है और बिहार सरकार लगातार जो है ये प्रयास जारी रख रही है कि जो है ऐसा काम हो जाए। देखिए दोस्तों आज से जो है साल या डेढ़ साल पहले एक कानून आए थे, क्योंकि दोस्तों आप लोग भी जानते हैं कि पचास रुपये को जो है स्टाम्प पेपर ले लीजिए और पचास रुपये निबंधन फीस के जरिए जो है सौ रुपये में मात्र जो है यहाँ पर पैतृक संपत्ति का बंटवारा होने का प्रावधान बनाई थी। और वहाँ पर उसके साथ में जो है एक नियम लाया गया था कि जिसके नाम से जमाबंदी रहेंगे ना वही ज़मीन को जो है खरीद बेच सकता है, ऐसा कानून जो है बिहार सरकार लाने की सोच रही थी। लेकिन वहाँ पर भी सेम यही कंडीशन हुआ कि वो कोर्ट में नहीं टिका। क्यों नहीं टिका? क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे ऐसे जो लोग थे जिनका मान लीजिए पैतृक संपत्ति था, यानी कि दादा परदादा के नाम से संपत्ति था और वो अभी बेच नहीं पा रहे थे, उनका जो है अधिकार का हनन हो रहा था। देखिए दोस्तों ऐसे बहुत सारे मौलिक अधिकार जो है आम लोगों के लिए होता है और उसका अगर हनन होता है तो सरकार कितना भी कानून बनाए वो कोर्ट में जो है रुक ही जाता है। देखिए दोस्तों मैं आपको बखूबी क्लियर कर दूं कि संपत्ति का जो है अधिकार वो मौलिक अधिकार में नहीं आता है, ये कानूनी अधिकार में आता है। फिर भी आप लोग सोचिए कि जिसका मान लीजिए पैतृक संपत्ति है और उसका उत्तराधिकारी अभी है और वो सोच रहा है कि अपने संपत्ति को हम बेचे किसी तरह से और वहाँ पर वो नहीं बेच पा रहा है इस नियम के तहत, तो उसका तो अधिकार का हनन हुआ ना। इसी बिहाफ पर जो है उत्तराधिकारी जो हिंदू नियम होते हैं, जैसे कि मुस्लिम नियम अलग होते हैं और हिंदू नियम अलग होते हैं, उसके अनुसार से उत्तराधिकारी के जो है कुछ यहाँ पर संपत्ति का हक होता है, यानी कि उनके दादा परदादा से जो नाम से संपत्ति है वो अधिकारी उत्तराधिकारी जो है बेच खरीद सकता है, उनका अधिकार है। उस अधिकार का यहाँ पर हनन हो रहा था और इससे देखते हुए जो है पटना हाई कोर्ट स्टे लगा दी थी और बोली थी कि ये कानून जो है नहीं टिकेंगे।
और उसी बिहार पर बहुत सारे यहाँ पर जो कानून के विशेषज्ञ हैं वो बोल रहे हैं कि बहुमत के आधार पर जो है पारिवारिक संपत्ति बंटवारा आएंगे तो ये भी जो है हाई कोर्ट में नहीं टिकेंगे। हालांकि दोस्तों ये बात की बात है और किस तरह से सरकार ला रही है कानून तो ज़रूर सोचेगी कि कैसे हमको टिकाना है और कैसे नहीं टिकाना है, वो तो वो अपना देख लेंगे। वो कानून जो विशेषज्ञ जो होंगे, कानून के जानकार जो होंगे, उनको देख कर देख रेख कर वैसे कानून बनाए जाएंगे। लेकिन उस टाइम तो यही हुआ था कि जो ये जो है रुक गए थे, क्योंकि वो जिसके नाम से जमाबंदी चल रहा था वही रजिस्ट्री मात्र कर पाता, वो वहाँ पर स्टे लगा दिया जाएगा, ये कानून जो है नहीं बन पाया बिहार में। लेकिन ये जो आप लोग दो तीन दिन से news सुन रहे हैं ना कि बहुमत के आधार पर जो है पारिवारिक बंटवा संपत्ति का बंटवारा अब हो जाएंगे, इसमें क्या है चलिए हम आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें बताया जा रहे हैं जो भूमि राजस्व सुधार विभाग के जो मंत्री है राम सूरत राय जी, इन्होंने सूचना दिया है कि ऐसे बहुत सारे बिहार के पारिवारिक विवाद होते हैं जो कि इसको ख़त्म करने के लिए सरकार जो है बहुमत के आधार पर जो है ये संपत्ति बंटवारा करने जा रही है। और इसमें मान लीजिए वैसे कंबाइंड परिवार, मान लीजिए जैसे तीन परिवार हैं चाहे पांच परिवार हैं, मान लीजिए तीन परिवारों का सहमति बन जाता है और दो का सहमति नहीं बनता है, तो उस कंडीशन में भी जो है पैतृक संपत्ति का बंटवारा यहाँ पर हो सकता है। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोकल जनप्रतिनिधि होंगे, जैसे कि सरपंच और मुखिया होंगे, ग्राम सभा के माध्यम से वो जो है उनकी हस्ताक्षर मुहर होंगे और उनकी सहमति के आधार पर और जो बहुमत जिनका होगा उस जो है बंटवारा कर देंगे। लेकिन वहाँ पर दोस्तों एक सख्त निर्देश मुखिया और सरपंच को भी दिए गए हैं। ये अभी जो है कानून ये पारित नहीं किया गया है, लेकिन मैं आपको ओवर भी दे रहा हूँ। वहाँ पर उनको भी ये सख्त दिए गए हैं कि आप ऐसे बंटवारा अगर कर रहे हैं बहुमत के आधार पर तो वहाँ पर आपको ध्यान देना होगा कि और जो मान लीजिए जिसका मान लीजिए सहमति नहीं बन रहा है उसका भी जो है हक यहाँ पर ना मारा जाए, क्योंकि अगर वो कोर्ट में चल गया तो फिर जो है उसका जो है हक तो मिलेगा ही मिलेगा। तो इस आधार पर जैसे बहुत सारे विशेषज्ञों का कहना है कि मान लीजिए ऐसा तो बंटवारा हो जाएगा, बहुत सारे ऐसे भी मुखिया हैं जो कि घुसखोर हैं और बहुमत के आधार पर कुछ पैसे ले लेकर किसी का हक मार सकते हैं, तो उस कंडीशन में मान लीजिए वो कोर्ट में जाएंगे तो वहाँ पर ऐसे भी केसेस जो है बढ़ते जाएंगे, क्योंकि ऐसे मामले हो सकते हैं। बहुत सारे विशेषज्ञों का कहना है और बहुत सारे लोग ये भी सोच रहे हैं कि मान लीजिए इस तरह का कानून बनेगा तो किसी का हक तो मारा है, वो भी कोर्ट में जाएंगे तो ये कानून हो सकता है कि स्टे हो जाए और ये कानून रुक लग जाए, क्योंकि इस कानून पर बहुत सारे अटकाने चल रही है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मेरे हिसाब से तो ये बहुत ही अच्छा जो है एक पहल है, क्योंकि अगर ऐसा हो जाता है तो बहुत सारे विवाद यहाँ पर ठीक हो सकते हैं। अगर अच्छा से काम किया जाए, मान लीजिए जो जनप्रतिनिधि हैं और जैसे कि सरपंच हो गया, मुखिया हो गया, वो अगर अच्छा से काम करेंगे और मान लीजिए कोई ग्राम सभा आयोजित करके अगर इस तरह का मान लीजिए बहुमत के आधार पर संपत्ति का बंटवारा होता है तो इससे अच्छा पहल कोई नहीं हो सकता है, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन नहीं है, कोर्ट बंटवारा या तो आपसी बंटवारा, दो ही ऑप्शन ही है। तो अगर ऐसा पहल लाया जा रहा है तो ये बहुत अच्छी पहल है और इस पर जो है कोर्ट को भी स्टे नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि बहुत ही अच्छे पहल और ये ज़रूरी भी है बिहार में, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हमारे पास कमेंट करते हैं कि जो है पारिवारिक हमारा विवाद है और संपत्ति का बंटवारा हमें नहीं हो रहा है, इस तरह जो है हमें क्या करें कैसे करें, आपसी सहमति बन नहीं रहा है। तो उस कंडीशन में उन लोग के लिए बहुत ही अच्छा ये पहल है और उन लोग के लिए बहुत ही लाभदायक होंगे। और वैसे भी आप लोग जानते हैं पंचायती राज का मान्यता भी है तो उस कंडीशन में अगर पंचायती राज में मान लीजिए सरपंच और मुखिया और बहुमत के आधार पर बंटवारा हो तो इसमें तो नहीं रुकना चाहिए, सही कानून हमको लग रहा है और इससे हो सकता है कुछ विवाद जो है कम हो सके। तो दोस्तों आज का तो यही अपडेट था कि जो है अब जो है बहुमत के आधार पर भी जो है आप संपत्ति का बंटवारा कर सकेंगे, लेकिन अभी ये कानून बिहार में अभी नहीं लागू किए गए हैं। जब ये कानून लागू हो जाएंगे, बन जाएंगे और अटकने नहीं लगेगी तो हम आके पूरा डिटेल में बता देंगे कि किस तरह से आप संपत्ति का बंटवारा आप कर सकते हैं बहुमत के आधार पर और इसके लिए आपको क्या क्या करना होगा। लेकिन अभी फ़िलहाल अगर आपके पास संपत्ति का बंटवारा करना चाहते हैं तो दो ऑप्शन है, आपसी सहमति बंटवारा जो कि पंच और ऑलरेडी जो है ये मान्यता है और इसमें जो है बहुत सारे जो लोकल जनप्रतिनिधि होते हैं जैसे कि सरपंच हो गए, मुखिया हो गए, और आपसी आप लोग के सहमति से हस्ताक्षर मोहर करके जो है बंटवारा कर देते हैं और इसकी मान्यता भी दी गई है और इसका आप लोग निबंधन करा लें, यह आपसी सहमति है। और दूसरा आप लोग का मैंने बंटवारा बताया था कोर्ट बंटवारा, जो कि आपको पूरा अपील करना होता है और वो उस पर जो कोर्ट का निर्णय होता है उसके बाद जो है बंटवारा हो जाता है और वो प्रति जो है आप दाखिल खारिज द्वारा म्यूटेशन कराकर आप रसीद कटा सकते हैं। तो इस तरह से दो तरह के अभी बंटवारा अभी करंट में है। अगर ये बंटवारा आ जाता है बहुमत के आधार पर संपत्ति का बंटवारा तो हम आकर आपको वीडियो में बता देंगे पूरा डिटेल के साथ। लेकिन अभी फिलहाल आप लोग इस पर विशेष ध्यान मत दीजिए क्योंकि बहुमत के आधार पर बंटवारा जो होंगे अभी इस पर बहुत सारे अटकलें लग सकती हैं। क्योंकि दोस्तों अभी आपको इस पर विशेष ध्यान अभी नहीं देना है और इस पर अभी विश्वास नहीं करना है, क्योंकि अभी ये सरकार जो है कानून बनाएगी और ये कानून में अगर कोई अटकलें नहीं आती है तब जो है आपको इस पर विश्वास करना है, क्योंकि हो सकता है, मुझे लगता है कि इसमें जो है अटकनें थोड़ा बहुत आ सकती है। यदि दोस्तों ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आए हो तो अप्लाई कर लिया। अभी तक मेरे GYAN TAK चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर का बटन है, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।